नमस्कार शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं डॉक्टर कपिल गौतम, सहायक आचार्य, संस्कृत विभाग, मानविकी एवं समाज विज्ञान विद्यापीठ, वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। हम आज पाठ बारह का अध्ययन करने जा रहे हैं, जो भारतीय दर्शन कोड 347 के पुस्तक टू की बारहवीं इकाई है। इस पाठ का नाम है माया। हमने अभी देखा था कि ब्रह्म जो है वह एक है, तो यह ब्रह्म जो है वह अनेक जीव और जगत के रूप में अभिव्यक्त क्यों होता है? अर्थात एक ब्रह्म जो है वो अनेक जीवों में, अनेक जगत में और अनेक वस्तुओं के रूप में अभिव्यक्त हो जाता है। क्या ऐसा कोई माध्यम है, क्या ऐसा कोई स्वरूप है, क्या ऐसा कोई सिद्धांत है जिसके माध्यम से ब्रह्म अनेक जीव और जगत के रूप में व्यक्त होता है? साथ ही हमने यह कहा था कि ब्रह्म जो है वो इस जगत का कारण है, तो ब्रह्म इस जगत का कारण क्यों है, कैसे है? साथ ही हमने यह भी कहा था कि आत्मा और ब्रह्म में कोई अंतर नहीं है, ब्रह्म और जीव एक है। अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूं, तो फिर जीव बंधन में क्यों पड़ता है? जब जीव ब्रह्म ही है तो बंधन में क्यों पड़ता है? साथ ही जब ईश्वर और जीव में कोई अंतर ही नहीं है तो फिर दोनों में भेद क्यों होता है? या जीव और ब्रह्म, जीव और ईश्वर जो है उनकी अभिव्यक्ति किस माध्यम से होती है? तो इन सभी प्रश्नों का उत्तर है माया। तो आइए हम आज इस पाठ में, पाठ बारह में माया के विषय में ही जानते हैं। इस पाठ का उद्देश्य क्या है? इस पाठ का उद्देश्य है अद्वैत वेदांत में माया की आवश्यकता का ज्ञान। अर्थात अद्वैत वेदांत में माया सिद्धांत की आवश्यकता ही क्यों है, माया पद का क्या अर्थ है और माया का अद्वैत वेदांत की परंपरा में क्या लक्षण किया गया है। माया को अनादि कहते हैं, माया को अनादि क्यों कहा जाता है? माया को हम मिथ्या कहते हैं, तो क्या माया अभाव रूप है या माया भाव रूप है? साथ ही कहते हैं कि माया से दूर रहना चाहिए, तभी आपको ब्रह्म का ज्ञान होगा। माया की निवृत्ति अत्यंत आवश्यक है, तो माया की निवृत्ति कैसे होती है? हमने अभी देखा था कि जो निर्गुण ब्रह्म है वह सत्व, रजस और तमस, इन तीनों गुणों से युक्त होकर सगुण ब्रह्म के रूप में आ जाता है। तो वो तीनों गुण जो है वो माया के गुण हैं, तो वो तीनों गुणों का स्वरूप क्या है? साथ ही हम ये कहते हैं अद्वैत वेदांत में कि माया जो है उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। तो माया को अनिर्वचनीय क्यों कहते हैं? अनिर्वचनीय मतलब अनडिस्क्राइबेबल।
We can not describe through words कि हम उसको शब्दों के माध्यम से नहीं डिस्क्राइब कर सकते हैं, शब्दों के माध्यम से हम उसको नहीं बता सकते हैं, तो ऐसा कैसे? साथ ही जब हमको माया को जानना है तो माया की सत्ता में प्रमाण क्या है? अद्वैत वेदांत में माया को अज्ञान और अविद्या दोनों कहा जाता है, महासुषुप्ति कहा जाता है। तो माया और अविद्या में क्या भेद है अथवा माया और अविद्या एक है? साथ ही हम कहते हैं कि माया से ही जीव उत्पन्न हुआ है, तो क्या प्रत्येक जीव में माया अलग अलग है या माया एक ही है? इसको भी हम इस पाठ के उद्देश्य के रूप में जानेंगे। माया कहाँ रहती है और माया किसके माध्यम से ज्ञान फैलाती है, तो माया का आश्रय और विषय क्या है, इसको भी हम देखेंगे। साथ ही हम कहते हैं कि जो वो ब्रह्म है वो इस जगत का माया के माध्यम से उपादान कारण बनता है और स्वयं के और ईश्वर के माध्यम से निमित्त कारण बनता है। तो जो उपादान कारण बन रहा है वो कैसे बन रहा है, अर्थात माया जगत का उपादान कारण कैसे है। अब हम जानते हैं सबसे पहले कि माया सिद्धांत को जानने से पहले यह जानते हैं कि माया शब्द का अर्थ क्या है, माया कहते किसको हैं। माया की व्युत्पत्ति हुई है माँ माने धातु यह प्रत्यय से, माछा ससिभ्यो यह, इस सूत्र से माया शब्द की उत्पत्ति हुई है। माया का अर्थ क्या है? माया के तीन अर्थ हैं। पहला मापना, मीयते अनया संसार इति माया, अर्थात जिसके द्वारा यह संसार मापा जाता है उसको माया कहते हैं। मीयते निर्मीयते अनया संसार इति माया, अर्थात जिस शक्ति के द्वारा इस संसार का निर्माण किया जाता है उस शक्ति को हम कहते हैं माया। मीयते निर्मीयते अनया संसार इति माया, तो दूसरा अर्थ हो गया निर्माण रूप अर्थ। तीसरा अर्थ है ज्ञान कराने वाली शक्ति। मीयते ज्ञायते आत्मनि अध्यस्तम जगत यया सा माया, अर्थात जिसके द्वारा जाना जाता है आत्मा में विद्यमान जगत, अर्थात आत्मा में जगत है तो उसका ज्ञान जिस शक्ति के माध्यम से होता है उसको हम कहते हैं माया। तो माया के तीन अर्थ हो गए, मापना, निर्माण करना और ज्ञान कराने वाली शक्ति। अव्यक्त नामनी परमेश शक्ति, माया ऐसी शक्ति है जो इस संसार को मापती है, जो इस संसार का निर्माण कराती है और आत्मा में विद्यमान जो जगत है उसका ज्ञान कराती है। अद्वैत वेदांत में माया को अनेक शब्दों से कहा गया है। ये सभी माया के पर्याय हैं। कौन कौन से हैं? अज्ञान, अविद्या, प्रकृति, मिथ्या ज्ञान, अव्यक्त, अव्याकृत, महासुषुप्ति तथा अक्षर। अब अद्वैत वेदांत में माया का लक्षण क्या कहा गया है? तो एक ग्रंथ है तत्व प्रदीपिका, बड़ा ही प्रसिद्ध ग्रंथ है अद्वैत वेदांत का, चित्त सुखाचार्य से प्रणीत है। उसमें अज्ञान का जब भी हम अब इस व्याख्यान में अज्ञान शब्द कहेंगे, तब उसका अर्थ आप माया ही समझना, क्योंकि माया को ही अज्ञान कहते हैं और माया को ही अविद्या कहते हैं। अज्ञान कहने का मतलब है कि माया ज्ञान नहीं है तो ज्ञान क्या है? ब्रह्म। चूँकि ज्ञान ब्रह्म है तो माया अज्ञान है। इसी प्रकार माया को जब हम कहेंगे अविद्या अविद्या का मतलब है कि जो विद्या नहीं है, विद्या क्या है? ब्रह्म। तो विद्या और ज्ञान ब्रह्म के पर्याय हैं, अविद्या और अज्ञान माया के पर्याय हैं। अतः इस व्याख्यान में, इस पाठ में हम जब भी अज्ञान और अविद्या का प्रयोग करेंगे, तब आप उसका अर्थ माया ही समझना। तो तत्व प्रदीपिका में चित्त सुखाचार्य ने माया का लक्षण दिया, अनादि भाव रूपम यद विज्ञानेन विलीयते तदज्ञानमिति प्राज्ञा लक्षणम संप्रचक्षते। अर्थात कि अनादि, जो अनादि है, जो भाव रूप है और जो ब्रह्म ज्ञान से विलीन हो जाती है, यद विज्ञानेन विलीयते, जो ब्रह्म ज्ञान से विलीन हो जाती है, तत् अज्ञानम इति प्राज्ञा, उसी को प्राज्ञा विद्वान लोग तत् अज्ञानम, उसी को अज्ञान कहते हैं, लक्षणम संप्रचक्षते, और उसका लक्षण का व्याख्यान करते हैं। सदानंद योगींद्र ने एक ग्रंथ की रचना की है अद्वैत वेदांत की, उसका नाम है वेदांत सार। और अद्वैत वेदांत के लिए यह ग्रंथ, इस ग्रंथ का अध्ययन अत्यावश्यक है। उसमें माया का लक्षण दिया है अज्ञानम। हमने अभी कहा था कि अज्ञान और अविद्या जब भी हम बोलेंगे आप माया ही समझना। अज्ञानम तो सदसभ्याम अनिर्वचनीयम त्रिगुणात्मकम ज्ञान विरोधी भाव रूपम। अर्थात अज्ञान वह उसे कहते हैं जो सत और असत से अनिर्वचनीय हो, सद असदभ्याम अनिर्वचनीयम, सत्ता से और सत्ता राहित्य से जिसका वचन निर्वचनीयम कहा नहीं जा सकता। त्रिगुणात्मकम जो तीन गुणों से युक्त है, ज्ञान विरोधी अर्थात ज्ञान से विरोध करने वाली भाव रूपम, भाव रूप है, उस शक्ति को हम कहते हैं अज्ञान, उस शक्ति को हम कहते हैं अविद्या, उस शक्ति को हम कहते हैं माया। मधुसूदन सरस्वती ने अद्वैत सिद्धि में कहा है अनादि भाव रूपत्वे सति ज्ञान निवर्त्यत्वम, अर्थात अनादि रहते हुए जो ज्ञान के द्वारा निवृत्त हो जाती है, अनादि होते हुए भी जो ब्रह्म ज्ञान से निवृत्त हो जाती है, उसको हम कहते हैं माया। अब हमने इन लक्षणों को देखा और इन लक्षणों के आधार पर माया की पांच मुख्य विशेषताएं चुनी हैं। माया की पांच मुख्य विशेषताएं ग्रहित की हैं। कौन कौन सी? अनादि, भावरूप, ज्ञान विरोधी, त्रिगुणात्मक और अनिर्वचनीय। आइए इन पर हम चर्चा करते हैं। पहला है माया का अनादित्व, अर्थात माया को अनादि क्यों कहते हैं? अनादि किसको कहते हैं? जो उत्पत्ति रहित होता है, जो हमेशा से चला आ रहा होता है, जिसका कोई उत्पत्ति बिंदु नहीं होता, उसको हम कहते हैं अनादि। माया भी अनादिकाल से चली आ रही है, माया का उत्पत्ति स्थल नहीं है। ब्रह्म को भी माया का उत्पत्ति स्थल नहीं कहते हैं, ब्रह्म को भी माया का जनक नहीं कहते हैं, अपितु माया भी अनादि है। अद्वैत वेदांत में छह पदार्थ हैं जो अनादि माने गए हैं, उनका ज्ञान अत्यावश्यक है। वो कौन कौन से हैं? जीव ईशो विशुद्धाचित तथा जीवेशयोर्भिदा अविद्या तच्चितोर्योग षडम अस्माकम अनादय। जीव जीव, ईशो ईश्वर विशुद्धाचित, शुद्ध चैतन्य अर्थात ब्रह्म। तथा जीवेशयोर्भिदा, जीव और ईश्वर का भेद। और पांचवा है अविद्या अविद्या अर्थात माया। और तच्चितोर योग है और माया का चैतन्य के साथ संबंध। ये षडम अस्माकम अनादय, ये छह चीजें अस्माकम हमारे अद्वैत वेदांत में अनादि मानी गई है। अब कहते हैं माया को भाव रूप कहा गया है। भाव रूप कहने का मतलब क्या है कि माया का अभाव नहीं है। अभाव किसका होता है? जो वस्तु असत होती है उसको हम कहते हैं अभाव। ना सतो विद्यते भाव, ना भाव विद्यते सतः, कि असत वस्तु का कभी भाव नहीं होता और जिसका भाव होता है उसका कभी अभाव नहीं होता। उदाहरण के लिए वंध्या पुत्र अर्थात बांझ का बेटा। अब बांझ के कभी बेटा नहीं होता, पर यह शब्द प्रचलित है वंध्या पुत्र, तो इसको हम कहते हैं असत। इसी प्रकार शशृंग अर्थात खरगोश का सींग, खरगोश के कभी सींग नहीं होते। इसी प्रकार आकाश कमल, तो ये जो वस्तु है आकाश कमल, शशृंग, वंध्या पुत्र, ये असत वस्तु है। और माया क्या है? सत है। माया क्या है? भाव है। माया भाव रूप है, अभाव रूप नहीं है। तो माया भाव रूप कैसे है? कैसे कहा जा सकता है कि माया भाव रूप है? क्योंकि आत्मज्ञान से अज्ञान की निवृत्ति होती है। जब आपको ब्रह्म का ज्ञान हो जाएगा तब माया हट जाएगी, तब अज्ञान हट जाएगा, तब अविद्या हट जाएगी और आप अपने रूप में स्थित हो जाएंगे। ऐसा कब होता है? तो जिसकी निवृत्ति हो रही है, अज्ञान की निवृत्ति हो रही है, माया की निवृत्ति हो रही है, अविद्या की निवृत्ति हो रही है, इसका मतलब है कि वह तभी संभव है जब अज्ञान भाव रूप हो, अभाव रूप नहीं। अभाव वस्तु का तो कभी निवृत्ति हो ही नहीं सकती। जैसे आकाश कमल है उसको नहीं हटाया जा सकता, क्योंकि इस नाम की कोई वस्तु जगत में एग्जिस्ट ही नहीं करती, इस नाम की कोई वस्तु जगत में नहीं होती। तो माया की जो भाव रूपता है यह भी तीन प्रकार की कही गई है कि तुच्छा अनिर्वचनीया च वास्तविक चैत्यसो त्रिधा ज्ञेया माया त्रिभिर्बोधे स्रोत योक्तिक लौकिके। अर्थात माया लौकिक दृष्टि से सत कही गई है। इस संसार में जब हम देखते हैं, इस संसार में हम देखते हैं व्यक्तियों को अज्ञानी के रूप में, तब वह सत के रूप में दिखाई देती है। पर जब हमको शास्त्र का ज्ञान होता है, जब हमको अद्वैत वेदांत का ज्ञान होता है, तब हमको इस बात का पता लगता है कि माया का युक्तिपूर्वक विवेचन नहीं किया जा सकता। ज्ञेया माया त्रिभिर्बोधे स्रोत युक्ति के लौकिक, उसको फिर अनिर्वचनीय कहा गया है। और जब हमको ब्रह्म ज्ञान हो जाता है तब वो हमारे लिए क्या हो जाती है? तुच्छ, नष्ट हो जाती है वो। तुच्छा अनिर्वचनीय च वास्तविक चेतसो दृढ़ा, ये तीन प्रकार की माया की भाव रूपता है। फिर जो माया की विशेषता है वो है माया का ज्ञान विरोधित्व। अर्थात माया जो है, अज्ञान जो है, वो ज्ञान का विरोधी है, ज्ञान से दूर होता है, ज्ञान के द्वारा निवृत्त होता है, यही माया का लक्षण है। शंकराचार्य ने विवेक चूड़ामणि में कहा है शुद्धाद्वय ब्रह्म विबोधनाश्या, अर्थात शुद्ध और अद्वितीय ब्रह्म जो है, उसके ज्ञान से जो नष्ट होने वाली है, शुद्धाद्वय ब्रह्म विबोध नाश्या, उससे जो नष्ट होने वाली है, वह जो शक्ति है, वह अज्ञान है, वह अविद्या है। कैसे? सर्प ब्रह्मो रज्जु विवेकतो यथा, कि जैसे आपने अंधकार में रस्सी को देखकर सर्प का भ्रम कर लिया और आप उससे डर रहे हो कि यह तो सर्प है, रस्सी नहीं है, पर आप जब जाकर के रस्सी को पकड़ लेते हो, तब आपको सर्प का भ्रम दूर हो जाता है। उसी प्रकार जब आप ब्रह्म को जान लेते हो, तब माया अविद्या का विरोध हो जाता है, माया अविद्या निवृत्त हो जाती है। इसको कहते हैं माया का ज्ञान विरोधित्व, माया का ज्ञान से विरोधी होना। यहाँ पर दो दृष्टांत दिए कि रज्जु को, रस्सी को जब आप पकड़ लेते हो तब सर्प का भ्रम दूर हो जाता है, और आप जैसे सड़क पर चल रहे हो और आपको बीच पर आपको कोई सीप दिखाई दी, तो उस सीप को देख करके आपको चांदी का भ्रम हो गया, और उस सीप को जब आप उठाते हो तब पता लगता है ये तो चांदी थी ही नहीं, तो उसका भ्रम दूर हो जाता है। उसी प्रकार ब्रह्म का ज्ञान करने से माया निवृत्त हो जाती है। अब माया जो है वो त्रिगुणात्मिका है। अभी हमने बताया था कि माया जो है वो कैसी है, तीन गुणों वाली है। माया के तीन गुण कौन से हैं? सत्व, रज और तम। इनको हम जब भी दर्शन की भाषा में बोलेंगे तब बोलेंगे रजस और तमस। तो सत्व, रज और तम, ये तीन प्रकार के गुण माया के मुख्य गुण माने गए हैं। श्वेताश्वतरोपनिषद में कहा गया है, अजाम एकाम लोहित कृष्ण शुक्लाम बहवी प्रजाः सृज्यमाना स्वरूपा, कि अजाम जिसको किसी ने उत्पन्न नहीं किया, दूसरा एकाम एक है, लोहित कृष्ण शुक्लाम, लोहित मतलब लाल, शुक्ल मतलब सफेद और कृष्ण मतलब काला, कि ये तीन गुण उसके, लोहित, शुक्ल और कृष्ण। लोहित मतलब लाल वर्ण, शुक्ल मतलब श्वेत वर्ण और कृष्ण मतलब कृष्ण वर्ण। तो ये जो तीनों वर्ण हैं इससे उसके तीन गुण इंगित हो रहे हैं। कौन कौन से? लाल वर्ण है रजस का प्रतीक, जिसका अर्थ होता है चंचलता। श्वेत वर्ण होता है शांति का प्रतीक, जिसको हम कहते हैं प्रकाश या स्फूर्ति, सत्व गुण का प्रतीक है। कृष्ण वर्ण जो है वो नियम या जड़ता का प्रतीक है, उसको हम कहते हैं तमस गुण। तो लोहित, शुक्ल और कृष्ण ये तीनों वर्ण जो हैं वो क्रमशः रजस, सत्व और तमस का प्रतीक हैं। तो जो अविद्या है, जो माया है, उसके तीन गुण हैं। कौन कौन सा गुण है? सत्व, रज और तम। अब माया की अनिर्वचनीयता भी एक विशेषता है कि माया जो है उसका निर्वचन नहीं किया जा सकता, माया का वर्णन नहीं किया जा सकता, माया का शब्दों के माध्यम से वर्णन नहीं किया जा सकता, इसको केवल अनुभव किया जा सकता है। अज्ञान न सत कहा जा सकता है, नहीं असत। यानी हम यह नहीं कह सकते हैं कि माया जो है वो यह है, और ना ही हम कह सकते कि माया यह है। तो इस प्रकार जब हम माया को सत्ता और सत, असत्ता के रूप में, सत और असत के रूप में वर्णन नहीं कर सकते हैं, तब हम कहते हैं माया जो है वो अनिर्वचनीय है।
क्यों? माया को हम सत क्यों नहीं कह सकते? सत चेतन बाध्यत है। यदि आपने माया को ये कह दिया सत है, सत का मतलब होता है कि जिसका कभी तीनों कालों में बाद नहीं होता, जो तीनों कालों में विद्यमान होता है उसको हम कहते हैं ब्रह्म, उसको हम ब्रह्म कहते हैं। जैसे ब्रह्म जो है वो भूतकाल में भी है, भविष्य काल में भी है और वर्तमान काल में भी है। तो ब्रह्म का कभी बाद नहीं होता। पर अज्ञान को यदि आप सत कहोगे तो फिर उसका तो कभी बाद ही नहीं होगा, जैसे ब्रह्म का कभी बाद नहीं होता। जबकि हमने अभी आपको कहा था कि ब्रह्म के ज्ञान से अज्ञान अर्थात अविद्या माया निवृत्त हो जाती है, तो सत चेतन बाध्यत है। और असत चेतन प्रतीयते, यदि हम कहें कि यदि उसको हम कहें असत तो फिर तो उसकी प्रतीति नहीं होनी चाहिए। उदाहरण के लिए उदाहरण के लिए जैसे हमने कहा था कि शशशृंग, खरगोश के सींग, खरगोश के सींग कभी हो, होता ही नहीं है तो वो प्रतीति नहीं होता, परंतु माया तो प्रतीत होती है। यह जगत हमको दिखाई दे रहा है, इस जगत का उपादान कारण माया है, इसलिए वह प्रतीत होती है। परंतु वह प्रतीत होते हुए भी उसको सत नहीं कहा जा सकता। क्यों? क्योंकि ब्रह्म ज्ञान से वह निवृत्त हो जाती है। तो ना तो उसको सत कहा जा सकता है, ना ही उसको असत कहा जा सकता है। तो जिस वस्तु को न सत कहा जा सकता है न असत कहा जा सकता है, उस वस्तु को हम कहते हैं अनिर्वचनीय। तो माया क्या है? अनिर्वचनीय है। माया की अनिर्वचनीयता का निरूपण करते हुए आचार्य शंकर विवेक चूड़ामणि में कहते हैं कि सन्नाप्य सन्नाप उभयात्मिकानो, भिन्नाप्य भिन्नाप उभयात्मिकानो, सांगाप्य नंगाप उभयात्मिकानो महादद्भुता निर्वचनीय रूपा। कि वह जो अज्ञान और माया है, ना तो उसको सत कहा जा सकता है, ना ही उसको असत कहा जा सकता है, और ना ही यह कह सकते हैं कि यह सत भी है और असत भी है, ऐसा भी नहीं कह सकते हैं। इसलिए माया अनडिस्क्राइबेबल है, माया का वर्णन नहीं किया जा सकता। हम यह नहीं कह सकते कि माया और जीव भिन्न है, क्योंकि माया और जीव दोनों मिलकर के ही कर्ता, ज्ञाता और भोक्ता बनते हैं। इसलिए ना तो वह ब्रह्म से भिन्न है, ना ही वह ब्रह्म से अभिन्न है, ना ही उभय रूप है, ना तो माया के अंग है, ना ही माया अंगरहित है और ना ही उभय रूप है, अर्थात सांग और नांग, ऐसा भी नहीं कह सकते। इसीलिए अत्यंत ही अद्भुत और अनिर्वचनीय रूप वाली यह माया है। महाअद्भुता निर्वचनीय रूपा, महान अद्भुत और अनिर्वचनीय रूप वाली जो है वो माया रूपी शक्ति है। तो इस प्रकार हमने जाना कि माया जो है उसका अर्थ क्या है, माया जो है उसको हम अनादि क्यों कहते हैं, माया को हम भाव रूप वाला क्यों कहते हैं, अभाव रूप क्यों क्यों नहीं कहते, अनादि भाव रूपम यद विज्ञान विलीयते, और उसको ज्ञान विरोधी क्यों कहते हैं, उसको हम त्रिगुणात्मक क्यों कहते हैं, उसके तीन गुण कौन कौन से हैं, इस पाठ के अध्ययन से हमने यह जाना। आगे हम माया की अन्य विशेषताओं, माया के भेदों, माया के कारण पर हम चर्चा करेंगे। इसी के साथ सादर नमस्कार, सादर धन्यवाद।